मुझे मेरे मित्रों के साथ बैठना खूब पसंद है, मगर मेरे मित्रों को मुझसे ज़्यादा मेरी कहानियों में दिलचस्पी है। अब एक इंसान के पास अनुभव तो अनगिनत हो सकते हैं, लेकिन उनसे प्रेरित कहानियाँ नहीं। तो एक दिन मेरी कहानियों का पिटारा उनके सामने ज़रा खाली सा हो गया। मेरे मित्रगणों को लगा कि मैं बेनकाब हो गया हूँ। मेरे पास खुद को मुख्य नायक दिखाने वाले किस्से ख़त्म हो गए। मगर हर कहानीबाज के पास वो एक कहानी ज़रूर होती है, वो एक किस्सा ज़रूर होता है जो लाख कोशिशों के बावजूद भी अधूरा रह जाता है। जो पूरा ही नहीं हुआ वो ख़त्म कैसे होगा? और इसी तरह वो कहानी एक पिटारे में एक खनकते सिक्के की तरह हमेशा गूंजती रहती है। तो इस कहानी में मेरी प्रेमिका की मौत हो जाती है। उसके इंतकाल के बाद मेरी कविताओं में से भी मृत्यु की प्रतिध्वनि सुनाई देने लगती है। आपको अपनी एक कविता सुनाता हूँ। मैं क्या जिया, मुझको जीवन ने जिया, बूंद बूंद कर पिया, पीकर पथ पर खाली सा छोड़ दिया। खूब बारिश हुई उसकी मौत के अगले दिन। मैं घंटों तक बस आसमां को ताकता रहा। आसमां के नीले सन्नाटे की ओर देखकर मेरे दिमाग में अजीब अजीब से ख्याल आने शुरू हो गए। मैंने देखा कि आकाश के बीच चिमनी से निकलने वाले धुएँ की तरह एक सतरंगी इंद्रधनुष आहिस्ते आहिस्ते उगने लगता है। बाईं ओर से दो सुलगते होठ, दाईं ओर से दो कांपते होठ, दोनों उस इंद्रधनुष के नज़दीक आके रुक जाते हैं। फिर देखता हूँ तो एक हथकड़ी जिसे एक बूढ़ा आदमी नीचे घसीट रहा है, उसमें बच्चे हैं। किसी का कटा हुआ हाथ अजगर की तरह रेंगते हुए आता है और उन बच्चों का गला दबाने लगता है। फिर वो दोनों होंठ और नज़दीक आने लगते हैं। जैसे ही वो दोनों होंठ नज़दीक आते हैं तो उस बूढ़े आदमी के कटे हुए पैर राक्षस की तरह उन बच्चों को कुचलने लगते हैं। औरतें रोने लगती हैं, माताएँ सिसकने लगती हैं। फिर देखता हूँ एक काला चाकू आकर जैसे ही वो होंठ मिलने वाले होते हैं, इंद्रधनुष को बिल्कुल बीच से काट देता है। वो दोनों पके हुए होंठ लोथड़े की तरह उस कच्ची ज़मीन पे आके उछलने लगते हैं। एकदम चीलें चीलें चीलें, अनगिनत चीलें, टिड्डियों की तरह।
मैं अक्सर ऐसे दृश्य देखने लगा। मगर अब मैंने ये मान लिया था कि प्रकृति ने मुझे किसी विशेष कार्य के लिए चुना है। मुझे तो बस अपने सपनों को कहानी के रूप में बदलकर सरल भाषा में आपके सामने रखना है। फिर मैंने सोचा, सपनों की कहानियाँ क्यों बनाई जाए? उन्हें अपने तक ही क्यों ना रखें? मगर कहानियों में सपनों की तरह असलियत को मोड़कर मैं अपनी सारी मनोकामनाएँ जो पूरी करने लगा। कहानी तो सत्य और असत्य का मिश्रण है, जिसके ज़रिए इंसान जो है, जो बनना चाहता है, वो बन पाता है। सब कुछ एक ही माध्यम से दर्शा सकता है। आज भी मैं उस कहानी की कल्पना करके अपनी प्रेमिका के पास पहुँच जाता हूँ। मगर कल्पना में भी वो दोनों होंठ कभी मिल नहीं पाए। ना ही मैं उन बच्चों को उस कुचलन से बचा सका। आज भी वो काला चाकू आकर उस सतरंगी इंद्रधनुष को हलाल कर देता है। बस इसी तरह अपनी कहानी पूरी करने की तलाश में लगा रहता हूँ। मुझे लगता है मेरी ज़िंदगी आज भी प्रेम की तलाश में गुजर रही है, क्योंकि कुछ ना कुछ तो है जो हम सबको रोशनी में जाने की प्रेरणा देता है और हम सब उसी तरफ़ आगे चलते जा रहे हैं। जैसे सूरज को सात घोड़े ले जाते हैं, इनमें जो सबसे छोटा घोड़ा होता है, सबसे पीछे वाला घोड़ा, उसी को भविष्य का घोड़ा कहते हैं, सूरज का सातवां घोड़ा।